हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग क्लास एट का साइंस पढ़ने वाले हैं, जिसमें कि हमें चैप्टर नंबर ट्वेल्व को स्टार्ट करना है। इस चैप्टर में हम sound के बारे में पढ़ेंगे। चैप्टर काफ़ी ज़्यादा लंबा है, इसलिए इसे दो से तीन पार्ट्स में कंप्लीट कर लेंगे। ये इस चैप्टर का सबसे पहला पार्ट है और अगर आपको इसके अगले पार्ट्स का वीडियो भी चाहिए तो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपकी क्लास के ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट के वीडियोज़ आपको DAV GURU के PLAYLIST में मिल जाएंगे, जिनकी मदद से आप अपने एग्जाम प्रिपरेशन को बेहतर तरीके से कर सकते हैं और एग्जाम में और अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। इन सभी PLAYLIST का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है, इसलिए डिस्क्रिप्शन को भी जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जितने भी नए वीडियोस आते हैं उनका भी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलता रहे। तो चलिए ब्रेन मैपिंग से चैप्टर को शुरू करते हैं। इस चैप्टर में सबसे पहले हमें चैप्टर का इंट्रोडक्शन पार्ट देखना है, उसके बाद हमारे मेन टॉपिक पे आएंगे जो कि है साउंड्स एंड वाइब्रेशन। इसके अंदर बहुत सारे सब टॉपिक्स हैं, जिसमें कि सबसे पहले हमें साउंड्स के बारे में पढ़ना है, फिर vibrations के बारे में पढ़ेंगे, ह्यूमंस कैसे sound प्रोड्यूस करते हैं, एनिमल्स कैसे sound प्रोड्यूस करते हैं, sound का प्रोपगेशन कैसे होता है, sound एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाता है, लाइट sound से भी ज़्यादा तेज़ी से कैसे ट्रेवल कर पाती है। उसके बाद हमें वाइब्रेशन के एम्पलीट्यूड, टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी के बारे में पढ़ना है, लाउडनेस और sound के पिच के बारे में पढ़ेंगे, ऑडिबल एंड इनऑडिबल sound क्या होता है, नॉइज़ और म्यूज़िक में क्या डिफरेंस होता है, नॉइज़ पॉल्यूशन क्या होता है और हियरिंग इम्पेयरमेंट क्या होता है। इन सभी सब टॉपिक्स को पढ़ने के बाद ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहाँ पर हर तरफ हमें आवाज़ें सुनाई देती है। Sound और म्यूजिक हमारे डेली लाइफ का एक रेगुलर पार्ट बन चुका है। हमें कई सोर्सेज से आती हुई आवाज़ें सुनाई देती है। एग्जाम्पल के लिए हमारे आसपास जो लोग होते हैं उनकी आवाज़ें हम सुनते हैं, बर्ड्स की आवाज़ें आती है, एनिमल्स की आवाज़ें आती है, vehicles, machines, television sets, music system, इन सब चीज़ की आवाज़ें हमारे आसपास हमें सुनाई देती है। हम कम्युनिकेट करने के लिए बोलते हैं, सुनते हैं, दूसरों के सवालों का जवाब देते हैं। इन सभी चीज़ों में sound एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एक्टिविटी नंबर वन में कहा गया है कि आप सुबह उठिए और एक लिस्ट बनाइए कि आपको अपने आसपास में कौन-कौन से sound सुनाई देते हैं और उन साउंड्स में से कौन से sound आपके लिए प्लीजेंट है, मतलब सुनने में अच्छे लगते हैं, और कौन से sound आपके लिए अनप्लीजेंट है, यानी कि सुनने में अच्छे नहीं लगते हैं। साइंस sound को हमारे नेचर का एक इंटीग्रल और इसेंशियल पार्ट मानता है। हमारे नेचर के लिए sound बहुत ज़रूरी है, इसीलिए हमारे लिए भी ये बहुत ज़रूरी है कि हम sound के अलग-अलग फीचर्स और प्रॉपर्टीज़ को अच्छे से समझें। Sound को लेकर कई बेसिक कॉन्सेप्ट्स है जिसके बारे में इस चैप्टर में हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे, जैसे कि causes of generation of sound, sound का जनरेशन कैसे होता है, आवाज़ बनती कैसे है। दूसरा है reasons for differences in sound from different sources, अलग-अलग सोर्सेज से आने वाली आवाज़ें अलग-अलग क्यों होती है, हर सोर्स से एक ही तरह की आवाज़ क्यों नहीं आती है। Mechanism of propagation of sound from one place to another, एक जगह से दूसरे जगह sound का प्रोपेगेशन कैसे होता है, sound एक जगह से दूसरे जगह पहुंचती कैसे है, और mechanism of hearing of sound by human ears, इंसान के जो कान होते हैं वो sound को सुन कैसे पाते हैं। हम इन सभी बेसिक कॉन्सेप्ट्स को एक एक करके अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए इस चैप्टर का सबसे पहला और इकलौता मेन टॉपिक स्टार्ट करते हैं, साउंड्स एंड वाइब्रेशन, जिसमें कि सबसे पहले हमें साउंड्स के बारे में पढ़ना है। ये जो वर्ड है ना sound, जब भी हम इस वर्ड के बारे में सोचते हैं तो हमारे दिमाग में आता है सेंस ऑफ हियरिंग, यानी कि सुनने का अनुभव। इसीलिए हम बोल सकते हैं sound is a form of energy which produces the sensation of hearing in our ears. Sound energy का वह रूप है जिसके कारण हमारे कानों में सुनाई देने का अनुभव होता है। हमें लगता है कि कुछ हमें सुनाई दे रहा है। हमें पहले से ही एनर्जी के अलग-अलग फॉर्म्स के बारे में पता है, जैसे कि दो एनर्जी फॉर्म्स यहाँ पर दिए गए हैं, एक है मैकेनिकल एनर्जी और दूसरा है हीट एनर्जी। इसके अलावा और भी बहुत सारे एनर्जी होते हैं, जैसे कि एक sound एनर्जी के बारे में तो अभी हम लोग पढ़ ही रहे हैं। एक होता है electrical energy, chemical energy, thermal energy, nuclear energy, इस तरह से एनर्जी के अलग-अलग रूप होते हैं। हम ये भी जानते हैं कि एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है। मतलब अगर हम चाहें तो मैकेनिकल एनर्जी से हीट एनर्जी बना सकते हैं, चाहे तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी से मैकेनिकल एनर्जी बना सकते हैं, मतलब किसी भी एनर्जी को किसी भी एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए जब हम अपने हाथों से ताली बजाते हैं तो sound प्रोड्यूस होता है, और sound भी एक तरह का एनर्जी ही है, मतलब इसको प्रोड्यूस करने में भी एनर्जी कंज्यूम किया गया होगा। आपको वीडियो को पॉज करके सोचना है और बताना है कि यहाँ पर किस एनर्जी का कन्वर्जन sound एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए किया गया। देखिए यहाँ पर sound को प्रोड्यूस करने के लिए हाथों का इस्तेमाल किया जा रहा है, मतलब मस्कुलर एनर्जी का इस्तेमाल किया जा रहा है। इसलिए हम बोल सकते हैं कि इस केस में मस्कुलर एनर्जी sound एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है। अब हम जान चुके हैं कि sound को प्रोड्यूस करने के लिए डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स को स्ट्राइक किया जा सकता है, उसको शेक किया जा सकता है, ब्लो किया जा सकता है, रब किया जा सकता है और प्लग किया जा सकता है। आप जब ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इन सभी सिचुएशंस में हम किसी न किसी ऑब्जेक्ट को वाइब्रेट करवाते हैं और जब वाइब्रेशन होता है उसी के कारण से sound प्रोड्यूस होता है। जब भी किसी सोर्स से sound प्रोड्यूस होता है तो उसमें कहीं ना कहीं vibrations भी होता है। इसीलिए हम बोल सकते हैं कि vibrations are the basic cause of all types of sound. जितने भी sound हम लोग सुनते हैं उसका कारण वाइब्रेशन ही होता है। अगर वाइब्रेशन नहीं होगा तो sound प्रोड्यूस हो ही नहीं सकता है। ये हमारे लिए अब तक का सबसे इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है, इसको अंडरलाइन कर लेते हैं और अब हम कुछ एक्टिविटीज़ करेंगे जिससे कि इस कंक्लूजन को वेरीफाई किया जा सकता है। एक्टिविटी नंबर टू, हमें एक इकतारा लेना है जो कि एक टाइप का म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जो कि कुछ ऐसा दिखता है। इसमें एक टाइट वायर होता है। इस वायर को हमें हल्के से अपने हाथों से प्लग करना है, धीरे से इसको खींचना है। आप देखेंगे कि इसमें वाइब्रेशन होना शुरू हो जाएगा और इससे एक sound भी प्रोड्यूस होगा। जितने भी अच्छे म्यूजिशियन होते हैं वो एक बो का इस्तेमाल करते हैं इसमें वाइब्रेशन करवाने के लिए। बो कुछ ऐसा दिखता है जो कि इस बंदे ने राइट हैंड में पकड़ा है। इसकी मदद से इसमें वाइब्रेशन करवाया जाता है और बहुत अच्छा म्यूजिक और सॉन्ग हमें सुनाई देता है। एक्टिविटी नंबर थ्री, आपको एक ढफली लेना है और उसके टॉप लेयर को स्ट्राइक करना है हल्के से। जब आप इसको स्ट्राइक करेंगे तो आपको इसके टॉप लेयर में वाइब्रेशन होता हुआ दिखाई देगा। vibrations को और अच्छे से देखने के लिए आप डफली पर पेपर बॉल्स या फोम बॉल्स रखकर इसको स्ट्राइक कर सकते हैं। ऐसे में जब आप स्ट्राइक करेंगे तो ये बॉल्स ऊपर डांस करने लगेंगे, ऊपर नीचे उछलने लगेंगे। इससे भी ये प्रूफ होता है कि जब हम लोग इसको स्ट्राइक करते हैं तो sound प्रोड्यूस होता है और साथ ही साथ ये ऊपर वाला जो मेम्ब्रेन है वो वाइब्रेट भी करता है। एक्टिविटी नंबर फोर, सबसे पहले हमें एक टिन का कैन ले लेना है। जैसे कि रेड बुल का कैन आता है उसी तरह का टिन का एक डब्बा ले लेना है। रेड बुल ने नाम लेने के लिए पैसे नहीं दिए, इसलिए आप लोग खरीदना मत। इस कैन को ऊपर से भी कट कर देना है और नीचे से भी कट कर देना है। उसके बाद ऊपर से एक बैलून को टाइट करके बांध देना है। उसके बाद इसके ऊपर चावल के दाने रख देने हैं और नीचे से अपने फ्रेंड को बोलना है कि जोर जोर से चिल्ला चिल्ला कर टोनी कक्कर का गाना गाए। ऐसे में आप देखेंगे कि जैसे इसमें sound एंटर करता है चावल के दाने ऊपर नीचे उछलने लगते हैं। इस वाले बैलून के मेम्ब्रेन में वाइब्रेशन होने लगता है। इन तीन सिंपल एक्टिविटीज़ की मदद से हमने वेरीफाई कर लिया कि जितना भी sound होता है उसका बेसिक कॉज वाइब्रेशन ही होता है। vibrations के कारण ही sound प्रोड्यूस होता है। अब हमें vibrations के बारे में ही पढ़ना है, जिसके बारे में आपने प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़ा होगा। आपको याद होगा कि वाइब्रेशन क्या होता है। वाइब्रेशन एक टाइप का टू एंड फ्रो या बैक एंड फोर्थ मोशन होता है जो कि किसी ऑब्जेक्ट के पास होता है। कुछ केसेस में vibrations इतने छोटे होते हैं कि उन्हें डिटेक्ट करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। एग्जाम्पल के लिए आप अपने टेबल पर टैप कीजिए, आपको sound तो सुनाई देगा लेकिन टेबल वाइब्रेट करता हुआ दिखाई नहीं देगा। vibrations आसानी से तब दिखाई देते हैं जब ड्रम बजता है या बेल बजता है या गिटार का स्ट्रिंग खींचा जाता है। एक्टिविटी नंबर फाइव में हमें कुछ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के नाम और उसके इमेज दिए गए हैं और हमें बताना है कि उस इंस्ट्रूमेंट में वाइब्रेटिंग पार्ट कौन सा होता है जिसके कारण से sound प्रोड्यूस होता है। सबसे पहला है फ्लूट, जिसमें कि एयर कॉलम वाइब्रेट करता है, इसमें हवा ही वाइब्रेट करती है। दूसरा है गिटार, जिसमें कि स्ट्रिंग वाइब्रेट करता है, इसमें जो स्ट्रिंग लगा होता है वही वाइब्रेट करता है। तीसरा है ड्रम, जिसमें कि मेम्ब्रेन वाइब्रेट करता है, इसके ऊपर जो मेम्ब्रेन लगा रहता है वही वाइब्रेट करता है। चौथा है जल तरंग, जिसमें कि वाटर वाइब्रेट करता है। सितार में भी स्ट्रिंग ही वाइब्रेट करता है। हारमोनियम में मेटल रीड्स लगे होते हैं जो कि वाइब्रेट करते हैं और संतूर में भी स्ट्रिंग ही वाइब्रेट करता है। साउंड्स प्रोड्यूस्ड बाय ह्यूमंस, इंसान आवाज़ कैसे प्रोड्यूस करते हैं, इस सब टॉपिक के अंदर हमें डिटेल में पढ़ना है। एज ए ह्यूमन बीइंग हमें तरह तरह की आवाज़ें सुनने की आदत हो चुकी है।
जैसे कि हम अपने फैमिली मेम्बर्स की आवाज़ें सुनते हैं, अपने फ्रेंड्स की आवाज़ें सुनते हैं, नेबर्स की आवाज़ें सुनते हैं और जितने भी महान गायक हैं उनकी आवाज़ें सुनते हैं, एक्सेप्ट टोनी कक्कर। लेकिन यहाँ पर सवाल ये आता है कि how do we humans produce sound? इंसान होकर हम sound कैसे प्रोड्यूस करते हैं? हमारे बॉडी में ऐसा क्या है, ऐसा कौन सा सिस्टम लगा हुआ है जो कि वाइब्रेट करता है और हमें sound प्रोड्यूस करने में मदद मिलती है? इसका सीधा सा आंसर है वॉइस बॉक्स या जिसको लैरिंग्स भी कहा जाता है। यही वो सिस्टम हमारे बॉडी में प्रेजेंट होता है जिसकी मदद से हम sound को प्रोड्यूस कर सकते हैं। हमारे वॉइस बॉक्स में दो vocal chords होते हैं जो कि स्ट्रेच्ड होते हैं, खिंचे हुए होते हैं। ये दोनों हमारे वॉइस बॉक्स के ऊपर कुछ इस तरीके से खिंचे हुए होते हैं कि इनके बीच एक नैरो पैसेज होता है, नैरो गैप होता है, हल्का सा गैप छूटा हुआ रहता है और उसी गैप से होकर एयर पास कर सकता है। उस गैप को स्लिट कहा जाता है। जब हमारे लंग्स के द्वारा फोर्स किया गया एयर इस स्लिट से होकर निकलता है तो हमारे vocal chords में वाइब्रेशन होने लगता है और इसी कारण से sound प्रोड्यूस हो पाता है। ह्यूमन बॉडी में एक ऐसा मसल होता है जो कि इन्हीं वोकल कॉर्ड से जुड़ा होता है। ये जो मसल्स होते हैं मेनली दो काम करते हैं। ये vocal chords को टाइट या लूज कर सकते हैं और उनको मोटा या पतला भी कर सकते हैं। इसके लिए ये मसल्स वोकल कॉर्ड से जुड़े हुए लिगामेंट्स को पुल करता है। लिगामेंट क्या होता है? लिगामेंट एक टाइप का स्ट्रॉन्ग टिश्यू होता है। वोकल कॉर्ड में इस तरह के चेंजेस करके sound का पिच बदला जा सकता है और sound को शेलर या फ्लैटर बनाया जा सकता है। एग्जाम्पल के लिए जब vocal chords में चेंजेस लाकर पिच को हाई कर दिया जाता है
तो हमारा sound कुछ इस तरीके से सुनाई देता है।
और जब पिच को लो कर दिया जाता है
तो हमारा sound कुछ इस तरीके से सुनाई देता है।
मेन, वुमेन और चिल्ड्रन के vocal chords में कई सारे डिफरेंसेस होते हैं, जैसे कि उनका साइज भी अलग होता है, उनका टॉटनेस यानी कि उसमें तनाव भी अलग-अलग होता है, उसका थिकनेस भी अलग-अलग होता है। इन्हीं डिफरेंसेस के कारण हर ग्रुप का, चाहे वो मेन हो या वुमेन हो या चिल्ड्रन हो, हर ग्रुप का sound अलग-अलग तरीके का होता है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट do you know यहाँ पर दिया गया है जिसमें कि बताया जा रहा है कि जो vibrations हमारे vocal chords में होता है वो स्पीच में कन्वर्ट कर दिया जाता है with the help of our tongue, our nose and our lips. केवल vocal chords की मदद से हम लोग नहीं बोल पाते हैं। अगर हमारे पास vocal chords होता भी और हमारे पास टंग नहीं होता, नोज़ नहीं होता, लिप्स नहीं होता, तो हम लोग कुछ भी मीनिंगफुल नहीं बोल पाते हैं, बस अबा जबा डबा करते रह जाते। स्पीच और sound में बस यही थोड़ा सा डिफरेंस है। स्पीच एक ऐसा टाइप का sound वाइब्रेशन होता है जिसका एक डेफिनेट मीनिंग होता है और वो हमें समझ में आता है। अगला सब टॉपिक है sounds produced by animals. Animals कैसे sound प्रोड्यूस करते हैं उसके बारे में हमें पढ़ना है। हमारे अर्थ पर अनेक प्रकार के बर्ड्स और एनिमल्स पाए जाते हैं जो कि अलग-अलग तरह के sound प्रोड्यूस करते हैं। इनमें से कुछ sound हमारे लिए बहुत प्लीजेंट होता है, सुनने में हमें बहुत अच्छा लगता है, और इनमें से कुछ उतना प्लीजेंट नहीं होता है और कुछ तो अनप्लीजेंट होता है, हमें सुनने का एकदम मन नहीं करता है।
डिफरेंट बर्ड्स और एनिमल्स के बॉडी में डिफरेंट मैकेनिज्म और डिफरेंट सेटअप प्रेजेंट होते हैं, जिसकी मदद से वो खास तरह के sound को प्रोड्यूस कर पाते हैं। नंबर वन, इंसानों के तरह ही कुछ एनिमल्स vocal chords की मदद से sound प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि कुत्ता भौंकता है, बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है, घोड़ा हिनहिनाता है, शेर दहाड़ता है और काव मुंह करती है। ये सब vocal chords की मदद से ही हो पाता है। नंबर टू, बर्ड्स के पास कार्टिलेज का रिंग होता है। कार्टिलेज एक सॉफ्ट बोन होता है, जैसे कि हमारे कानों में है, बिल्कुल उसी तरह का, जिसको कि साइरिंग्स कहा जाता है और ये बर्ड के विंड पाइप में प्रेजेंट होता है। ये vocal chords के जगह इसी का इस्तेमाल करते हैं और इनके वॉइस बॉक्स में इसी की मदद से sound प्रोड्यूस होता है। इस तरह के sound अक्सर जारिंग होते हैं, यानी कि अनप्लीजेंट होते हैं। इसे सुनना हमें पसंद नहीं होता है, जैसे कि कौवे का आवाज़। लेकिन कुछ बर्ड्स का आवाज़ प्लीजेंट भी होता है, हमें सुनने में बहुत अच्छा लगता है, जैसे कि कोयल का आवाज़, पैरट का आवाज़ और मैना का आवाज़। नंबर थ्री, इंसेक्ट जैसे कि मच्छर हो गए, मधुमक्खी हो गई, ये सब मुंह से sound प्रोड्यूस नहीं करते हैं। इनका जो अलग टाइप का sound होता है, ये अपने विंग्स को वाइब्रेट करवा के प्रोड्यूस करते हैं। इनके विंग्स का वाइब्रेशन जितना रैपिड होता है, जितना ज़्यादा तेज होता है, उतने ही हाई पिच का sound प्रोड्यूस होता है। और नंबर फोर, मेढक जो होते हैं वो क्रॉक करते हैं, यानी कि टर टर करके आवाज़ निकालते हैं। इसके लिए उनकी मदद करता है उनका वोकल सैक्स, जिसमें कि वो बैलून के तरह हवा भर लेते हैं। उनका गला बैलून के तरह जितना ज़्यादा फूलता है, उतना ही तेज क्रॉकिंग sound हमें सुनाई देता है। एक do you know यहाँ पर दिया गया है, जिसमें कि बताया जा रहा है कि मधुमक्खियाँ जब अपने छत्ते में वापस आती है तो हनी लेकर आती है, जिस वजह से उनका बॉडी थोड़ा हैवी हो जाता है। इस वजह से वो अपने विंग्स को उतने तेज़ी से वाइब्रेट नहीं करवा पाती है जितने तेज़ी से वो खाली बिना हनी के वाइब्रेट करवा पाती है। इसी वजह से मधुमक्खी के बजिंग sound के पिच में डिफरेंस आ जाता है और इस डिफरेंस को ट्रेंड पर्सन आसानी से पहचान जाते हैं और उनको पता चल जाता है कि मधुमक्खी हनी लेकर वापस अपने छत्ते में आ रही है या हनी कलेक्ट करने वो बाहर जा रही है। इन सभी एग्जाम्पल से हमें पता चलता है कि sound की दुनिया सच में बहुत बड़ी है और बहुत आकर्षक है और शायद ये भी एक रीज़न है जिसकी वजह से हमारा अर्थ इतना यूनिक, इतना लिवली और इतना इंटरेस्टिंग है। तो फाइनली हमने इस चैप्टर में यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। इसके आगे के टॉपिक्स हम लोग पार्ट टू में पढ़ना शुरू करेंगे। अगर आपको इसका पार्ट टू भी चाहिए तो कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के साइंस का PLAYLIST ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहाँ पर आपको एक लाइन से हर चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा। और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।